आप सभी साथियों का यूट्यूब के इस चैनल में एक बाफिर से स्वागत है मेरा नाम है श्वर अगरबाल अजास CGPAC Academy आपको तहे दिल से धन्यवाद देना चाता है उसकी वज़ा ये है कि आज हमारे चैनल के 1000 सब्सक्राइबर पूरे हो चुके है दोस्तों यह जो संभा हो सका है आपके प्यार और सपोर्ट से ही संभा हो पाया है और इससे हमें काफी ज़्यादा प्रेणा मिली है आगे भी आपके लिए अच्छा से अच्छा समागरी और कंटेंट देने के लिए ठीक है तो आगे भी आपके सपोर्ट की आवशक्ता होगी ज्यादर साधा या परिवार जितना बड़ा होगा उतने ही हमें प्रेणा मिलेगी और अच्छा से अच्छा कंटेंट विशेवस्तु आपको देने के लिए हम प्रतिबद रहेंगे दोस्तों ठीक है तो इसी तरीके से अपना सपोर्ट बनाया रखिएगा इस चैनल पर धन्य के प्रेशन पूछे जाता है घड़ी में ये सारे टाइप कवर करते हुए एक्जामपल के साथ इस टॉपिक को हम देखने वाले हैं चले शुरू करते हैं फिर घड़ी एक क्लॉक टाइप वन में बताने वाला हूँ टाइप वन के अंतरगत सबसे पहले क्या पूछता है कि आपको एक्जामपल के तौर पे बाता हूँ कि जैसे ये हो गया घड़ी हमारा ठीक है कितने भागूंगे बारा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा इस प्रकार इस घड़ी में आपको दिखाई दे रहा है कुल बारा भाग होते हैं ठीक है और मिनट की बारा से फिर से बारा पे आए तो कितने अंच का कोण कवर होता है तो आप बड़े असानी से बोल लोगे कि बारा से चलके फिर से हम बारा पे आएं तो एक वृत्त पूरा होता है और एक वृत्त का जो कोण होता है संपूर कोण जो होता है वो तीन सो साथ अंच का होता है मतलब सिधा सिधा यहां से एक relation निकल जाएगा कि एक भाग बराबर 360 बटे 12 मतलब 30 अंच एक भाग बराबर 30 अंच होगा मतलब यहां जो 12 से एक कप बीच का पोर्चन है इसे मैं एक भाग कह रहा हूँ मतलब अगर मिनट की सुई 12 से एक में अगर पहुचेगी तो कितने अंच का कोण कवर करेगी या कितने अंच का कोण बनाएगी कहेंगे तो आंसर आएगा 30 अंच वही अगर घंटे की भी बात करें अगर घंटे की सुई अगर एक से दो में, या किसी में भी एक पार्ट अगर कवर करे, तो वह भी 30 अंज का कोण कवर करेगी, ठीक है, डिफरेंस इतना है कि अगर मिनट के सुई, 12 से 1 में पहुँचेगी तो 5 मिनट का समय होगा, वहीं घंटे की सुई अगर, 12 से 1 में पहुँचेगी अगर, तो 1 घंटे का समय होगा क्लियर है तो खेर यह मिनट का रिलेशन जो है वो भी कोण के साथ होता है लेकिन इतनी चीजों की अवश्यक्ता हमको नहीं है फिलाल इतनी बाते जान लिया वह सफिशियंट है एक पूरा घड़ी जो है फिर आगे अगर देखें तो उसमें यह भी होता है कि अगर पूरा मिनट का काटा एक चक्कर पूरा करें तो साथ मिनट होगा साथ मिनट में कुल 360 अंश होगे तो एक मिनट में 6 अंश निकल के आता है अगर हम देखें जैसे पूरा कवर करने में अगर मिनट का काटा करेंगा तो 60 मिनट का होगा और 60 मिनट बराबर 360 अंश होगा तो एक मिनट बराबर 360 बटे 60 अगर हम करेंगे तो यहाँ पर से 6 मतलब एक मिनट अगर ट्रेवल करेगा, मिनट का सुई, तो 6 अंश कवर कर लेगा इसके हिसाब से, ठीक है, तो इतना नहीं जाना है, फिर उसे में हमको घंटे कभी रिलेशन निकालना पड़ेगा, तो येस चीजों की अवशक्ता आपको बिलकुल नहीं है, इनकी अवशक्ता उनको पड़ती है, जिनको शौर्ट्रिक नहीं पता है, मैं आपको शौर्ट्रिक बताते हुए, कैसे आंसर लाना है, ये बताने वाला हूँ, जिससे इसकी अवशक्ता नहीं पड़ेगी, एक basic हमन लेता हूँ सबसे शुरू में और वो है 8 बज़ के 20 मिनट का ठीक है? 20 मिनट में क्या होता है? मिनट की सुई 4 पे होती है और घंटे की सुई 8 पे होती है यह हो गया 8 बज़ के 20 मिनट ठीक है? अब कोण दो तरीके से निकल सकते है? देखे यहाँ एक कोण मिनट और घंटे की सुई के बीच में यहाँ से यहाँ हो सकता है और दूसरा जो होगा वो यहाँ से यहाँ एक ही मतलब है अगर आप घंटे और मिनट की सुई के बीच का कोण बोले तो यहाँ से यहाँ भी संभव हो सकता है और घंटे और मिनट की सुई के बीच का कौन यहां से यहां देखें तो वो भी संभव हो सकता है इस तरफ से भी इस तरफ से भी दोनों तरफ से संभव हो सकता है ठीक है तो कौन सा निकालेंगे आपको इस अभी निकाल लीजिये और अगर आपको इस फॉर्मले में पुट करके आंसर जो आपका आ रहा है वो आप्शन में नहीं दिखाई दे अगर तो आपको सिंपल क्या करना होगा कि 360 में से आपका जो आंसर आया है उसे माइनस कर देना होगा तो फिर जो भी आंसर आएगा वो option में definitely दिखाई देगा उसके पीछे करण ये है कि suppose formula में आपने put करके ये वाला cone निकाल लिया है इधर तरफ से देखते हुए लेकिन option में यहां से यहां दूसरे तरफ वाला cone दिया हुआ है तो क्या करेंगे इस cone में से 360 मतलब कुल cone में से कुल cone में से इतना cone अगर minus कर दिया जाए तो आपको ये cone मिल जाएगा कि ने मिल जाएगा सीधी सी बात है तो आपका answer 306 में अगर आप minus करेंगे तो आज आने वाला है एक ही मतलब है बात समझ में आई तो चलिए फिर आगे बढ़ते है समय मैंने क्या लिया 8 बज़ के 20 मिनट का निख़ देते है अब ये formula के सामने है angle cone बराबर 60 into h 60 गुणित h minus 11 into m मतलब 11 गुणित m बटे 2 जहाँ पर h होगा आवर मतलब घंटे कितने घंटे हुए है जैसे 8 बच के 20 मिनट में 8 बज़ा है मतलब ये h की value होगी वही m मतलब होगा minute मतलब किसी भी time में कितना मिनट हुआ है वो m की value होगी मतलब यहाँ पर m की value क्या है 20 चलिए put कर देते हैं तो angle बराबर कोण बराबर 60 गुणित h की value है 8 रिन 11 गुणित m की value है 20 बाद समद में आई जैसे कोई भी समय हुआ है 8 बच के इतना 7 बच के इतना 3 बच के इतना तो h की value जो होगी जितना बज़ा हुआ है घंटे की सुई जिसमें show कर रहा है वो और कितना मिनट हुआ है उसमें m की value सीधा सीधा बच दो चलिए गुणा कीजिए 8 चकार 48 मतलब 480 11 का गुणा 20 के साथ अगर हम करेंगे तो आजाएगा 220 बच दो चीक है 11 दुनित 22 मतलब 220 अब हम जब माइनस करेंगे 480 को 220 में तो आपका result क्या आएगा 480 में 220 का हम माइनस करने वाले हैं तो आंसर आजाएगा 260 260 बटे 2 हमको करना पड़ेगा ठीक है तो आंसर आजाएगा कितना 2 एकमदो 2 ती अच्छे और 0 मतलब 130 अंश 8 बच के 20 मिनट में 8 बच के 20 मिनट में आपका जो कौन होगा ये वाला आया है कितना 130 अंश ठीक है माल लेते हैं 130 अंश दिखाई नहीं दे रहा है आपको आप्शन में तो क्या करना होगा जैसे कि मैंने बताया 360 में आपका आंसर माइनस कर देना है clear है तो 360 में जब 130 हम माइनस करेंगे तो मिलेगा क्या 230 clear है 200 तो 230 अंश आपका आप्शन में दिखाई दे देगा और वो आंसर हो जाएगा मतलब वो आपको ये वाला एंगल पूछ रहा होगा एक ही मतलब है चाहिए वाला एंगल हो ये वाला एंगल हो किसी भी तरफ से पूछ सकता है आप्शन में नहीं दिखाई देगा तो 360 से माइनस कर देना अंसर आ जाएगा clear है इतना अब आप बोलेंगे कि वो पार्ट के हिसाब से हम cover कर लें जैसे देखें आठ और चार के बीच में मतलब घंटे की सुई 8 में होगी मिनट की सुई 4 में होगी तब आठ बच के 20 मिनट का समय होगा अब आप बोलेंगे कि अगर उसको पार्ट के हिसाब से बना ले जैसे कि हमने बोला था कि 1 पार्ट एक भाग बराबर 30 अंश होता है तो जब ये समय बजा है तो बीच में कितना गयप है देखना मिनट और घंटे की सुई के बीच में ये है 5, ये है 6, ये है 7 मतलब एक पार्ट, दो पार्ट, तीन पार्ट, चार पार्ट मतलब चार भाग का अंतर आ रहा है तो चार भाग बराबर कितना अंश हो जाएगा तो आप बोलेंगे 30 गुने 4 मतलब 120 अंश है ना ये ही बोलेंगे आप लेकिन एक चीज ध्यान देने वाली बात ये है आप सोचिए 8 एक्जेट कब बजा होगा जब घंटे की सुई 8 में होगी और मिनट की सुई 12 में होगी तब एक्जेट 8 बजा होगा और घंटा एक्जेक्ट 8 में होगा लेकिन जैसे ही 8 बज के 20 मिनट हुआ मतलब मिनट की सुई 12 से किस में आ गई 4 में आ गई तो चुकि मिनट की सुई 12 से 4 में आ गई तो मिनट की सुई 12 से 4 में आ गई तो मिनट की सुई खिसकने से तो 120 अंच नहीं आके answer के आएगा 130 अंच तो इतना सोचने की आवशकता आपको नहीं है अगर कोई इस method से करता है तो फिर उसको करना पड़ेगा अगर नहीं ये formula यूज करना है तो आपको कुछ भी सोचने की आवशकता नहीं है direct answer आजाएगा और formula में put करके अगर answer ना आए तो 360 से minus कर दिजेगा answer आजाएगा definitely clear है ये हो गया type 1 एक आथ और example देख लेते हैं आपको पूरी तरीके से clear हो जाएगा ठीक है चलिए उधारन ले लेते हैं 2 बचके 25 मिनट का कोई भी समय ले सकते हैं 2 बचके 25 मिनट का समय ले लेते हैं यहाँ पर h की value हो जाएगी 2 और m की value हो जाएगी 25 put कर लेते हैं formula में angle बराबर क्या है कोण बराबर क्या है कोण बराबर है 60 गुनित h h की value है 2 रिण 11 गुनित 25 m की value है 25 बटे 2 ठीक है 60 गुनित 2 करके आजाएगा 120 और 11 का 25 के साथ गुना अगर करेंगे तो ध्यान रखे किसी भी संख्या का जब 11 से गुना होता है तो क्या property है हमारी कि ये दो संख्या दोनों end में दोनों छोर में लिख दीजिए और बीच में दोनों का योग आ जाता है मतलब 5 और 2 कितना हो जाता है 7 मतलब 275 11 का किस के साथ गुना करके 25 के साथ गुना करके ये 11 से गुना करने की property है जैसे मैं एक और उधारन के तोर पे आपको calculation भी जैसे कि मैंने कहा ता बताऊँगा जैसे अगर मैं बोलू कि 36 का गुना 11 से करेंगे तो result के आएगा तो सीधा सीधा जब 11 से गुना करेंगे किसी भी संख्या को तो वो दोनों जो संख्या दिखाई दे रही है दूसरे अंक का वो दोनों end पे होगा और बीच में आ जागा दोनों का योग जैसे 639, 396 बात समझ में आए divide by 2 चलिए 275 में 120 जब हम अंज का कोण बनेगा कब जब समय होगा 2 बच के 25 मिनट तो देखें 2 बच के 25 मिनट में कैसा बज़ रहा है घंटे की सुई होगी 2 पे और मिनट की सुई होगी 5 पे मतलब ये आपका कोण आया है 275 ठीक है हो सकता है प्रश्न में ये वाला एंगल पूछ दे तो उसके लिए क्या करना होगा 360 से इसको माइनस करना होगा आंसर आ जाएगा ये है आपका टाइप 1 क्लॉक से रिलेटेड ठीक है चले इसको नोट कर लीजिएगा आगे हम बड़ते हैं और देखते हैं टाइप 2 के questions की किस प्रकार के अन्य प्रश्न पूछे जाते हैं घड़ी से संबंदित ठीक है ये formula बहुत ज़्यादा आवशक है कुछ भी सोचने की आवशकता नहीं है डाइरेक टांसाथ देता है आपको टाइप 2 की बात करें टाइप 2 में किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं तो सुल लिजे टाइप 2 में किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं देखिए दो बजे और तीन बजे के बीच में कब ऐसा समय आएगा जब घंटे की सुई और मिनट की सुई आपस में मिल जाएंगी या एक दुसरे के उपपर होंगी ठीक है, कोइंसाइट करेंगी English में अगर कहें ठीक है, तो आपके हिसाब से आप सोचिए दो बजे और तीन बजे के बीच में कौन सा ऐसा समय होगा जब घंटे की सुई और मिनट की सुई आपस में कोइंसाइट करेंगी ऐसे, इस तरीके कोइंसाइट करना, आपस में मिलना इसे कहते है चिक, तो सोचिए दो बजे के दो बजे और तीन बजे के बीच में कौन सा ऐसा समय है जब घंटे की सुई और मिनट की सुई आपस में मिल जाएगी, देखिए, दो अगर बज़ा है तो, घंटे की सुई दो में, और मिनट की सुई बारा में, अब आप बोलेगे कि अगर मिनट की सुई खिसक के, दो पर आजाए, मतलब समय एपरोक्स दिखाई दे रहा है दो बज़ के दस मिनट का, तब हमको दिखाई दे रहा है कि अपस में मिल रही है, है ना, तो आपका अंसर आजाएगा कि दो और तीन बज़े के बीच में, दो बज़ के दस मिनट ऐसा समय होगा, जब दोनों सुई आपस में मिल जाएगी यही आप सोच रहोंगे लेकिन दोस्तों यह आंसर गलत होगा reason वही है सुन लीजिए जब दो बज़ा है तो घंटे का काटा exactly दो पे है लेकिन जैसे ही मिनट का काटा दो पे खिसकेगा तो घंटे का काटा भी थोड़ा सा तो नीचे खिसकेगा के नहीं खिसकेगा तो इसकी वज़े से फरका जाएगा और मिनट की सुई को थोड़ा सा और डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा इस वज़े से exactly दस मिनट बाद नहीं होकर वह थोड़ा सा जादा होगा जैसे कि दो बज़े के बाद दोनों सुई आपस में दिखाई दे रही है लेकिन चूझ की मिनट का काटा आगे बढ़ गया तो घंटे का काटा भी थोड़ा सा आगे बढ़ जाएगा तो मिनट की सुई को थोड़ा सा और आगे बढ़ना पड़ेगा उस मिनट में उस समय में आपको 12 बटे 11 का गुणा करना है बस किसका गुणा करना है 12 बटे 11 का देखिए मैं उधारन के साथ आपको समझाओंगा जैसे इसी का एक्जामपल ले लेते हैं दो और तीन बजे के मध्या ठीक है? दो और तीन के मध्या कब आपस में मिलेंगी यह ऐसा टाइप में नोट कर लीजिएगा चली लिख देते हैं कब दोनों सुईयां आपस में मिलेंगी तो आपका समय जब शुरू में आप सोच रहे थे तो क्या था? दो बच के दस मिनट वो समय था जो आप सोच रहे थे तो लिख लीजिए कि दस मिनट बाद आपस में मिल जाएंगी जो शुरू में हम सोच रहे हैं वो आंसर लिख देंगे जो भी शुरू में सोच रहे थे इस शुरू में सोच हुए आंसर में आपको 12 बटे 11 का गुणा करना पड़ेगा बस और आपका करेक्ट आंसर आजाएगा यह जो डिफरेंस क्रियेट हो रहा है वो कवर कर रहा है कौन 12 बटे 11 ठीक है तो चलिए 10 का गुणा 12 से करते हैं कितना आजाएगा 120 120 को हम भाग करेंगे 11 से तो क्या हो जाने वाला है देखे 120 को 11 से भाग दे रहे है तो देखे किस सरीके से भाग देना सीख लिजे इसको भी किस फॉर्म में आंसर रहता है 11 एकम 11 यह हो गया और यह बचा 10 अब 10 11 से तो भाग जाएगा नहीं सहीप, 10 बटे, 11 मिनट बाद दोनों सुईयां आपसे मिलेंगी मतलब समय क्या हुआ रहेगा 2 बच के 10 सहीप 10 बटे, 11 मिनट यह होगा आपका अंसर, यह इस फॉर्म में इसी फॉर्म में आपका आंसर रहेगा option में ठीक है तो ये ध्यान रखना है कि 2 बज़े के बाद कितने बाद 10 सही 10 बटे 11 मिनट बाद आपास में दोनों सुईयां मिलने वाली है ठीक है चलिए एक और प्रशनले ले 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 सेम प्रशनले ले ले लेते हैं कुछ दूसरे समय के साथ में जैसे बात कर लेते हैं कि भई 9 बज़े और 10 बज़े के बीच में 9 बज़े और 10 बज़े के बीच में कौन सा ऐसा समय है जब दोनों सुईयां फिर से आपस में मिलेंगे ठीक है चलिए बनाने की कुछिश करते है नौ और दस बजे के बीच में हमको देखना है कि कब दोनों सुईयां घंटे की और मिनट की सुई आपस में मिलने वाली है तो देखिए आप ऐसा इमेजिन कर लीजिएगा नौ कब बचता है जब घंटे की सुई 9 पे और मिनट की सुई 12 पे होती है तो आप बोलेंगे कि घंटे का काटा तो बहुत ही धीरे खिसकता है मतलब 9 से 10 के बीच में ये सिर्फ इतना ट्रेवल करेगा लेकिन मिनट का जो काटा है पुरा एक राउंड पुरा करने वाला है 10 बचते तक है ना तो देखें मिनट का जो काटा है वो खिसकते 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 कहां पर आना चाहिए ये घंटे के सुई के पास में आना चाहिए मतलब जब घंटे की सुई 9 के आसपास होगी तो मिनट की सुई भी इसी के आसपास होनी चाहिए तब भी वो अपस में मिलते दिखाई नहींगी मतलब ये कौन सा समय है 9 अर 10 के बीच में आप बोलेंगे, पॉने 10 का समय है, है ना, पॉने 10 बजे, घंटे के काटा भी 9 के पास, मिनट का काटा भी 9 के पास, मतलब 9 बजे के बाद कितना समय हो रहा है पॉने 10, 45 मिनट बाद, तो आपका शुरुवाती समय कितना है, 45 मिनट, लेकिन आपका correct answer नहीं है, मैंने की बताया जैसे कि मिनट का सुई खिसका है तो घंटे का सुई भी थोड़ा उपर खिसकेगा तो मिनट के सुई को थोड़ा सौर ट्रेवल करना पड़ेगा आपस में मिलने के लिए है ना तो शुरुवाती आंसर आपका 45 था इस आंसर में आपको 12 गुणित 11 करना होता है और वो डिफर हासिलाई 1 बीच वाले भाग में लिप दीजे अब बीच वाले भाग के लिए डैगोनली गुणा करना पड़ेगा चार का गुणा 2 के साथ 5 का गुणा 1 के साथ तो चार दुनी 8 प्लस 5 एकम 5 आट पांच कितना हो गया तेरा और तेरा धन 1 चवदा का 4 हासिलाई 1 और आखर स्टैप करने के लिए 4 और 1 का गुणा करना पड़ेगा 4 एकम 4 और एक 5 540 तो 540 आ गया और डिवाइड करना है उसको 11 से चलिए करते हैं 540 को 11 से डिवाइड करने पर क्या रिजर्ट मिलेगा 11 44 ठीक है 10 बज गया और 0 बचा हुआ है 100 बज गया कितने बार में डिवाइड ह होगा 9 11 ही 90 बज गया क्या एक अब 11 से डिवाइड नहीं कर पाएंगे तो क्या लिख देंगे ऐसे ही एक और भाग से दे रहे थे 11 से तो 1 बज गया है 49 सहित 1 बटे 11 मिनट में दोनों घंटे और मिनट की सुईयां आपस में मिलती दिखाई देंगी मतलब मिल जाएंगी क्लियर हो गया होगा आई थिंग आप जो भी शुरू में सोचेंगे उसमें सिर्फ 12 बटे 11 का गुणा करना है कि मैं आपको बार-बार क्या रहा हूँ दोस्तों ठीक है चलिए एक और मैं आपको टाइप तो नहीं इसी टाइप की अंतरगत एक अलग प्रकार का प्रश्ण कैसे पूछा जाता है वो मैं बताने वाला हूँ देखे 8 बजे के बाद कौन सा ऐसा समय है जिसमें 8 बजे के बाद कौन सा ऐसा समय है लिखते जाएगा 8 बजे के बाद कौन सा ऐसा समय है जब मिनट की सुई और घंटे की सुई 180 अंश का कून बनाएंगी ठीक है या फिर इसी को अलग शब्दों में कैसे कह सकता है कि 8 बज़े के बाद कौन सा ऐसा समय है जब दोनों सुईयां एक सरल रेखा में होंगी एक ही प्रशन है दो अलग अलग तरीके से पूछा गया है चलिए देखते तो देखे आठ बज़े के बाद 8 बज़े के बाद, बतलब 8 कैसे बज़ा है घंटे की सुई 8 पे और मिनट की सुई 12 पे कौन सा समय है, 8 बज़े के बाद कौन सा समय आएगा जब दोनों सुईयां सरल रेखा में होंगी या दोनों सुईयां 180 अंज का कोण बनाएगे 180 अंज का कोण पहले कैसे बनता है देखिए अगर घंटे की सुई इधर है तो मिनट की सुई उसके विपरीत सरल रिखा में होनी चाहिए और ये जो कोण होगा 180 अंज का होगा स्ट्रेट लाइन, क्लियर है तो बताईए अब इसके बाद कौण सा समय है जब दोनों सरल रिखा में होंगी तो आप बोलेंगे कि घंटे की सुई तो 8 में ही रहने वाली है मिनट की सुई खिसकते हुए अगर किस पे आ जाए? दो पे आ जाए तो एक सरल रिखा के रूप में दिखाई देगा ये और ये होगा 180 अंज का कोण शुरुआती आंसर के तोर पे है ना अभी शुरुआती आंसर की बात कर रहोंगे तो 8 बजे 10 8 बज के 10 मिनट में हमको ऐसा दिखाई दे रहा है कि दोनों सुईयों के बीच 180 अंज का कोण बन रहा है या फिर दोनों सुईयां एक सरल रिखा में है तो 10 मिनट बाद 8 बजे के कितने मिनट बाद? 10 मिनट बाद तो जैसा कि मैंने आपको कहा था कि 10 मिनट आपका शुरुआती आंसर है उसमें आपको मेक अप करने के लिए 12 बटे 11 का गुणा करना पड़ेगा चलिए कर देते हैं 120 बटे 11 और 120 बटे 11 हमने पहले ही कर रखा है क्या रिजल्ट देता है आपको 10 सही 10 बटे 11 मिनट ठीक है तो कौन सा समय होगा 8 बचकर 10 सही 10 बटे 11 मिनट ऐसा समय होगा जब दोनों सुईया सरन रेखा में होंगी या एक दूसरे के विपरीत होंगी या 180 अंच का कौन बनाएंगी तीनो एक ही है शब्द अलग-अलग तरीके से पूछे गए है क्लियर है इस प्रकार से प्रश्ण पूछे जाते हैं परिक्षन में या फिर अगर कहें कौन सा ऐसा समय है जब घड़ी जो है शुन्य अंच का कौन बनाएंगी तो ये जो शुन्य अंच का कौन बनाएंगी इसका मतलब यही है कि कब दोनों सुईयां आपस में मिलेंगी क्योंकि शुन्य अंच का कौन कब बनेगा जब अगर मिनट का काठा किसी भी समय पर हो जैसे माल लेते 3 पे हो और मिनट का का काठा भी गंटे का काटा तीन पे तो मिनट का काटा भी तीन पे तो इस तरीके से जब एक ही direction में होते हुए एक के उपर एक होंगी तो वो सुन्य अंज का कोण कहलाएंगी या आपस में कब मिलेंगी जैसा कि हम पहले देख रहे थे एक ही मतलब है दोनों तो ध्यान से सुन्य फिर से अच्छे से नोट कीजेगा पहला इसमें है sub type कि दोनों सुियां कब आपस में मिलेंगी चलिए इसके थूरू बता रहो हूँ ठीक है, शुन्य अंश का कोण बनाते हुए, एक ही दिशा में सरलरेखा में, तो ये हो गया, तीनो, एक ही question, दूसरा question क्या, ऐसा कौन सा समय होगा, जब दोनों सुईयां विपरित दिशा में सरलरेखा में होगी, तो विपरित दिशा में मतलब ही है और सारल रेखा इसी का क्या मतलब होगा कि दोनों सुईयां का अब 180 अंश का कौन बनाएंगी या दूसरा शब्द हो गया दूसरे प्रकार से तो ये दोनों एक ही है पहला वाला एक ही था तो ये दो अलग अलग सब टाइप हो गया इसके अंतरगत ठीक है तो क्लॉक के अंतरगत हमने दो टाइप आज कवर किये जिसमें दो सुईयों के बीच का कोन कितना अंश का होता है वो कैसे निकालेंगे और साथी साथ कब जो दोनों सुईयां है वो आपस में मिलेंगी या सराल रेखा में होंगी एक ही दिशा में होंगी या विपरिद दिशा में शुन्य अंच या 180 अंच या सारी चीज़े हमने देखी दोस्तों पहले टाइप में फॉर्मला मैंने दे रखा था आपका किसी भी समय का किसी भी घड़ी के समय का दरपन प्रतिबिम्ब और जल प्रतिबिम्ब पूछा जाता है उसके साथ-साथ faulty clock गलत घड़ी भी एक topic है जिसमें कोई भी घड़ी fast चलती है या धीरी चलती है तो उसका सही समय हमको बताना होता है तो इस तरीके से अगले वीडियो में हम 3 टाइप कवर करेंगे क्लॉग का ठीक है तो चले फिर मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों धन्यवाद